आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ donut की रेसिपी जो बच्चों को बहुत ही पसंद आती है। इसे बनाने के लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है, चलिए इसे देख लेते हैं और इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। donut बनाने के लिए हम सबसे पहले उसका डो रेडी करेंगे। इसके लिए हम सभी ड्राई इंग्रेडिएंट को छन्नी से छान लेंगे। हमने यहाँ पर 1 कप मैदा लिया है और इसी कप से नापकर आधा कप पीसी हुई चीनी डालेंगे। चीनी को हमने मिक्सर ग्राइंडर में डालकर पीस लिया था और 1 टेबलस्पून बेकिंग पाउडर डालेंगे, आधा टेबलस्पून बेकिंग सोडा डालेंगे और उसे अच्छे से मिलाते हुए छान लेंगे ताकि उसमें कोई लम्स ना रहे। उसके बाद हम उसमें 1 टेबलस्पून ऑयल डालेंगे, 1 पिंच नमक डालेंगे। donut की मिठास को बैलेंस करने के लिए इससे इसका टेस्ट और बढ़ जाता है और इन सभी चीज़ों को हम आपस में मिला लेते हैं। अब हम एक छोटी कटोरी दही लेंगे और उसे थोड़ा थोड़ा उसमें डालकर उसका सॉफ्ट और स्मूथ डो रेडी करेंगे। डो बनाने के लिए कितनी दही लगेगी यह टोटली दही पे डिपेंड करती है। दही पतली होगी तो कम लगेगी और गाढ़ी होगी तो ज़्यादा लगेगी। इसी तरह से थोड़ा थोड़ा दही डालकर हम इसका डो रेडी करेंगे। धीरे धीरे ये डो स्टिकी होने लगती है। इसके लिए हम क्या करेंगे, थोड़ा सा ऑयल लेंगे और उसके ऊपर डालेंगे, थोड़ा सा हाथों में लगा लेंगे और उसे हल्की हाथों से उसका चिकना और स्मूथ डो बनाकर रेडी कर लेंगे। डो रेडी करने में हमें आधी कटोरी दही लगी है, आधी कटोरी बच गई है। इस डो को हम ढककर आधे से 1 घंटे के लिए रख देंगे। 1 घंटे बाद हम इसे चेक कर लेते हैं। देखिए पहले से थोड़ी फूल गई है। मैं आप लोगों को इसके ऊपर के लेयर हटाकर अंदर से भी दिखा देती हूँ। देखिए अंदर से भी अच्छे से फूल गई है और डो रेडी हो गई है। चलिए तो इसे बेल लेते हैं। इसके लिए हम चकले पर थोड़ा सा मैदा डस्ट करेंगे और उसके ऊपर थोड़ा मैदा लगाकर उसे अच्छे से बेलेंगे। उसकी मोटाई इतनी होनी चाहिए। कटोरी या ग्लास की हेल्प से उसे donut के शेप में कट करेंगे। बीच में कट करने के लिए मैंने यहाँ नोज़ल लिया है, आप चाहे तो इसकी जगह पर कोई ढक्कन का यूज़ कर सकते हैं। इसी तरह से हम इसे donut का शेप देंगे और इसे प्लेट में निकाल लेंगे।
इसी तरह से हम दूसरे donut भी बनाएंगे और जो भी चीज़ इसे कट करने के लिए हम यूज़ करेंगे उसमें थोड़ा मैदा लगा लेंगे ताकि डो में वह चिपके ना और donut की कटिंग अच्छे से हो जाए। इसी तरह से बाकी सभी donut भी हम बना के रेडी कर लेंगे और उसे एक प्लेट में निकाल लेंगे और उसे फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए हमने तेल गर्म कर लिया है। तेल हमें ज़्यादा गर्म नहीं करना है, मीडियम फ्लेम पर इसे हम सेकेंगे ताकि वह अंदर तक अच्छे से सिक जाए। जब वह एक तरफ से अच्छे से सिक जाएगी तब उसे पलट लेंगे और इसी तरह से पलटते हुए उसे गोल्डन ब्राउन होने तक सेकेंगे। जब वो गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तब उसे निकाल लेंगे और इसी तरह से हम सारे donut बनाकर रेडी करेंगे। अब बढ़ते हैं अगले प्रोसेस में। इसके लिए मैंने यहाँ एक डार्क चॉकलेट ली है। इसे हम तोड़कर एक छोटे से बोल में डालेंगे और इसे डबल बॉयलर की हेल्प से इसे हम इसको मेल्ट करेंगे ताकि हम इसे donut में लगा सकें। देखिए, हमने इसे अच्छे से डबल बॉयलर से मेल्ट कर दिया है। आप चाहे तो इसे माइक्रोवेव में भी मेल्ट कर सकते हैं। अब donut को चॉकलेट में डिप करेंगे और चॉकलेट से उसकी अच्छे से कोटिंग कर लेंगे और उसके ऊपर थोड़ी सी टूटी फूटी कट करके मैंने रखी थी उसे उसके ऊपर डाल देंगे। आप चाहे तो इसकी जगह पर आपके बच्चों के पसंद की कोई भी ड्राई फ्रूट्स या कोई भी केक में सजाने वाले स्प्रिंकल से इसको डेकोरेट कर सकते हैं। इसे हम चाहे तो शुगर पाउडर इसके ऊपर डस्ट करके भी इसे डेकोरेट कर सकते हैं। Donut हमारे बनकर रेडी है। इसे हम तोड़ के देख लेते हैं। ये बहुत ही सॉफ्ट बने हैं और बहुत ही टेस्टी है। आप इसे घर में एक बार ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी यदि पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करें। Thanks for watching my recipes.